डीसी यूनिवर्स में कई सारी सुपर हीरो फ़िल्में बनी है। उन सब में एक्वामैन सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल रही है। पूरे एक बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का कलेक्शन किया था। और इसके फैंस काफ़ी खुश हैं क्योंकि अब फाइनली इसका सेकंड पार्ट आने वाला है, जिसका की नाम है Aquaman and the Lost Kingdom. अक्सर डीसी की हर फ़िल्म के रिलीज़ होने से पहले उसके साथ कंट्रोवर्सी हो जाती है। सेम इस फ़िल्म के साथ भी ऐसा ही हो रहा है। इसकी कंट्रोवर्सी रुकने का नाम नहीं ले रही। जी हाँ, एम्बर हर्ड को तो आप जानते ही होंगे। एक्वामैन के फ़र्स्ट पार्ट में मीरा का रोल निभाया था और ये वही एक्ट्रेस है जिसका जॉनी डेप के साथ कोर्ट केस हुआ था। और कोर्ट केस था डोमेस्टिक वायलेंस के मामले में। जब लोगों को इसका सच पता चला तो लोगों को इस एक्ट्रेस से नफरत सी हो गई। जहां कोर्ट का रिजल्ट आने से पहले ही जॉनी डेप की मोस्ट पॉपुलर और favourite franchise the Pirate of Caribbean में से उसे निकाल दिया था। वहीं दूसरी तरफ़ एम्बर के कोर्ट केस हारने के बाद भी अभी भी एक्वामैन 2 में है। लोगों ने एक्वामैन 2 में से एम्बर हर्ड को निकालने के लिए एक कैंपेन तक चलाया था, जिसमें छियालीस लाख उनतीस हज़ार लोगों से भी ज़्यादा लोगों ने साइन किए थे। लेकिन डीसी यूनिवर्स वालों को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, उन्होंने इसको फिर भी फ़िल्म में रखा हुआ है। और वहीं दूसरी तरफ़ बात करें जॉनी डेप की, तो पायरेट ऑफ़ कैरेबियंस के प्रोड्यूसर ने साफ़ कह दिया है कि उनका कोई प्लान नहीं है कि जॉनी डेप के साथ वो अब पायरेट ऑफ़ कैरेबियंस के कोई और नेक्स्ट फ़िल्म पर काम करें। प्रोड्यूसर का कहना है कि वो चाहते हैं कि नए सिरे से पायरेट ऑफ़ कैरेबियंस की शुरुआत की जाए, किसी नए बंदे को कास्ट किया जाए। कुछ ही महीनों बाद एक्वामैन 2 का ट्रेलर आपको यूट्यूब पर देखने के लिए मिल जाएगा और इस चीज को लेकर के लोगों का काफी एंग्री रिएक्शन आ रहा है। लोगों का कहना है कि इसमें अगर एम्बर हर्ड होगी तो वो इस फ़िल्म को देखने नहीं जाएँगे। ये फ़िल्म दिसंबर की 20 तारीख को इसी साल रिलीज होने वाली है। तो आप मुझे comment में बताओ कि आप एम्बर हर्ड को इस फ़िल्म में देखना चाहते हैं या नहीं, और पायरेट ऑफ कैरेबियन फ़िल्म में से जॉनी डेप के निकाले जाने के बारे में आप क्या सोचते हैं। और इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि और भी ऐसी वीडियोस आपको जल्दी से जल्दी मिल सके।